how to hide apps on android friends आपके पास Samsung, Redmi, Vivo, Oppo, Oppo को कोई साभी मुबाइल हो जिसमें आप जोए अपने apps को चुपाना चाहते हो चाहे Instagram हो गया, WhatsApp हो गया, Free Fire हो गया, Snapchat हो गया कोई भी apps को जोए आप अपने mobile के अंदर चुपाना चाहते हो, मतलब hide करना चाहते हो तो बिलकुस सही video पर आपने click किया है आज इस video में मैं आपको बताऊँगा कि आप जोए अपने mobile में apps को कैसे hide कर सकते हो, कैसे चुपा सकते हो इस वीडियो में आपको बताऊँगा आपके पास friends चाहे कोई साभी mobile बस आप इस वीडियो को end तक देखते रहे ना ठीक है तो यहाँ पर देखो सबसे पहले आपको क्या करना होगा friends देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है अपने play store के application को open करके आपको आपके सर्च करना है hide you calculator देख सकते हो आपको जाना है और सर्च करना है यह वाल अप्लिकेशन देखो hide you calculator यह वाली अप्लिकेशन रहेगी 46 MBA इसका जो है 100 million प्लस डाउनलोडिंग है तीक है इसका एप का इंटरफेस इस तरीके से रहेगा देखो आप सर्च करोगे तो आपको यह मिल जाएगी hide you calculator देख लो अब यह अप्लिकेशन आपको जो है आपको प्लेस्टोर में जाके आपको यह अप्लिकेशन फ्रेंड्स डाउनलोड कर लेना है ठीक है अब यह अप्लिकेशन जैसे ही डाउनलोड कर लोगे तो उसके बाद आपको next step क्या करना है यह म आपको open करना है तो चले हम जो इस application को जो open कर लेते हैं अब friends जैसे यहाँ पर open करोगे तो open करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो agree and continue के option पर क्लिक करके grant के option पर क्लिक करके सबसे पहले आपको allow access to manage all files का यहाँ पर यह permission देना चाहिए आप friends परमिशन देने के बाद इस तरह की से बोलेगा create your appeal आप friends आपको क्या करना होगा कि आप सभी को यहाँ पर जो है got it के option पे क्लिक करके अब यहाँ पर यह पूछे का enter four digit password अभी आपको अपना जो है आपको एक password यहाँ पर generate कर रहा है ठीक है जो भी आप अपना password रगन इस चीप करना था वही यहाँ पर password को आपना एंटर कर रहा है पिर सी लिओनगा नहीशन फिर से प्रत लकर छेकर न करना हं दुर आप यहांसे पर सू Спасибо करने के बाद को आपको फिर से स्कित करना है कोई भी आइड्चिने को मिलेला तो simple है अब यहाँ से जो क्लिक करके इसक को सलेक्ट करना है ठीक है यहांपर चाहिए नीचे को मैने निक्स का यहांपर आपको क्लिक करने के बाद इस तरह किसे आप पर इंटर्फेस है क्लिक कर देना है आप इंटर करने के बाद幸ए अब तो यहां developing आपको स्लेक करना है सलेक करने के बाद देखो इस तरी के से यहाँ पर कुछ जो एंग का इहां पी कुछ चींज हो जा जाएगा ठीक है तो यहाँ पर भी आपको नहीं मिलेगा था तो यहां पर थेखो अभी हमने जो applications को hide किया है वो आपको कहाँ पर देखने को मिले कि यह मैं आपको बता देता हूँ अभी देखो आपको hide you calculator app जो है इसी को open करना है आप open करने के बाद इस तरह किसे थोड़ा से हैं पर load हो जाएगा ठीक है और यह जैसे loading complete हो जाएगा तो आपने जो applications को hide किये थे वो कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यह मैं आपको बतायता हूँ अब यह आपको आपको आपना log डाल देना है जो आपने log generate किया था ठीक है यहाँ मेरा log डाल देया उसके बाद enter करना होगा एंटर करने के बाद देखो इस तरह किसे interface आएगा तो यहाँ पर देखो ऊपर आपको देखने को मिलेंगे जो भी आप applications को hide करोगे न तो यह applications आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे आप इसको friends आप दुबारा से unhide करना चाहते हो मतलब वापस लाना चाहते हो अपने profile में तो आपको hide इस application के option पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको unhide का option मिलेगा यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ से unhide करते जाए न देखो यह आप ऐसे type करते जाओ तो य unhide हो जाएगा तो यहाँ पर आपको दुबारा से यहाँ पर मेरे वापस आ जोगे इस तरह के से friends आप जो किसी भी android के mobile में apps को चुबा सकते हो apps को hide कर सकते हो video helpful लेकिते वीडियो को like करके चाहँ को subscribe करना मिलते हैं नही वीडियो के साथ